तो मा के दरवार में हम हाजर हैं दोस्तों देख सकते हैं मा के किरपा आप सपर भी बनी रहा है और हम पर भी बनी रहा है तो कैसे हैं दोस्तों आसा है कि आप लोग भी अच्छे होंगें तो हमें से हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए तो आज का जो वीडिय पर दोस्तों सबसे पहले आप तक पहुंचेंगें पर दो कि तुनिये ला आज दुर्ट्के चाचा यह बखोरापूर कि तरह पड़ता है मंदिर जाना है हमको बखोरापूर मंदिर कि तरह पड़े गए यही रास्ता है त्वी आगे जाएंगे ठीक त्वी आगे जाएंगे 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 जाए है आप लोग देख सकते हैं कि भूप में बहुत ज्यादा मुतलब बहुत ज्यादा दूप है और बाइक चला जा रहा है यह तो लोग रंख सीगोर यहां है यह चला रहा हूं है इस परिख लोग बनाने में बहुत जादा मैनत लगता है आप लिए अजैशे अचला जा रहा है अब अगर जादा गठता तक तरह से लिए इस अच्छे अच्छे एठख आप अगे आए पिछे वाला बार गेठ है तो फाइनली दोस्तो हम पहुंच चुके हैं बखोरापूर काली मंदिर देख सकते हैं यह गेट है दोस्तो और इस गेट से अभी हम अंदर जाएंगे और दो लोग वहां पे खड़े हैं बाइक से तो कंड्यू मेरे साथ ऐसी ब्लॉग में बने रहिए तो गाइस आप लोग क्यायक पना मंदिर से बहुत लोग पुजा करके आ रहे हैं और यहां पर चौन उसाद है बखोरापूर काली मंदिर दो यहांपो सबगर, आउस है यह बहुत काली मंदिर आप लत मदालां है यहां यह पराद। सारे बगवान है लागGra जी बिसकर्मा जी बाला जी अनुपूर्णा नाता देखिए राधा कृष्ण हो भी है यहाँ पर यह बंदन बांदा जाता है साइद मंदते के लिए बंदन बांदे जाती है दोस्तों जो आप लोग देख सकते हैं और यहाँ पर लेडिज लोग हैं जो भजन करतन कर रही है बोजपूरी भासा सामने देख सकते हैं यह पूरा बखोरापूर काली मंदिर का वो सारा जिसको प्रांगन बोलते हैं यह आंगन है कि इतना अच्छा नजारा है यहां से और यह मंदिर का नजारा है सामने इस सामने मंदिर का नजारा आप लोग देख सकते हैं दोस्तों जैमा काली बखोरा प बहुच चुके हैं बखोरापूर काली मंदिक बखोरापुरवाली जैमाकाली बखोरापुरवाली यह आप लोग देख सकते हैं आईए आपको अंदर का दर्शन करवाते हैं अंदर माता का दर्शन आपको करवाते हैं दोस्तों देख सकते हैं यह ऐसा कुछ नजारा है मंदि लेकर चलते हैं कि अंदर का नजारा यहां से आप लोगों को दिखाते हैं फिलहाल फिर आपको लेकर चलेंगे मंदिर में और जाए होब से बहुत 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 बंदिर है ये आरा भोजपूर में पढ़ता है बखोरापूर में गाइस तो आप लोग भी आना चाहते हैं तो भोजपूर आरा आईए वहां से बखोरापूर ग्राम कोष्ट जो भी है ग्राम कोष्ट यहां का बखोरापूर ही है और बढ़ारा थाना है भोजपूर जीला आरा भोजपूर ब्हार तो कंटिनिव मेरे साथ यसी ब्लॉग में बने रही है और आपको और कुछ दिखाते हैं तो दोस्तों आप लोग भी मा काली से कर दोस्तों देख सकते हैं मां के किरपा अप सपर बनी रहा है कि हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिला अंदवा के गंटि को हल्के जरूर कर दीजेंगे दोस्तों मा का दर्शन आप भी कर लिजिए यह माहा बहुत मतलब बहुत परसिद्ध मंदिर है दोस्तों आप लोग एक वार जरूर आईए यह आरा भोजपूर बिहार में पड़ता है और यह बखोरापूर में पड़ता है दोस्तों दे कि आप लोग जख सकता है बहुत सीड़ पान ही है यह सर्द हालुगों के लिए यहां पर लगाया गया है बहुत अच्छा सुधा है यह बहुत अच्छा सुधा है यह बखोरापूर मंदिर में दोस्तों तक पहुंचता नहीं है हमारे इकना तो इसको ऐसे करके पी लेते है बहुत स्पुंपस कर लोड़ी ऑ weg में डी प객ना के लोड़ी सुधा है यह सिदी अच्छा टेंग कर लेते हैं ृजा सर्दों करें थर में लोड़ी पान है यह बश कि अच्छा है कि दोस्तों हम लोग बखोरापुर मंदिर में आये हैं सिभम सुवीट चाट भंदार यह आपे चाट खाते हैं कि अच्छा खाने के लिए बैठे हुए हैं अच्छत नाम में इनका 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 आरा जिला महुलिंग रहने वाले हैं यह बहुत लगा हुए बहुत देर से घूम रहे हैं तो थोड़ा आप लोग सपोर्ट कीजिए विशेश करके बहुत ज्यादा ठक गया हैं यहां पर और भी लोग बैठे हुए हैं अपना ब्लोग बनते हैं ठीक हैं इसको यहां पर कुछ खाते हैं और क्या खाते हैं वो भी आपको दिखाते हैं तो कंट्रियो बलॉग में बने रहे गां देख सकते हैं कि हम लोगों के लिए चार्ट आ चुका है फिलाल दो पलेट आईए एक पलेट और आने वाला है यह तो आगे अगे अधिक सकते हैं आप लोगों को मुझ में पानी आ तो पानी घोंट ले और बाजार जाके चाट खा ले खाले हैं है फिलाल हम लोग खाते हैं प्रश केक चेस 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 करांद मैं तो आर्मन नोन के इंजल्व इंजलां आकर बहुत मैंजय लगा और बहुत अच्छा लगा आप लोगों को मंदि Hence भूलाक नन्दीर है कली मंदिर का मा ली निकांड को कईसा लगा भाद नंका द्रसन कैसा लगा और अभी फिलाल हम है सुरिय भावान के मंदिर के सामने यहां पर सुरिय भावान है तो इन सब का दर्सन आप लोग कैसा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा और हमारे वीडियो को लाइक नहीं है तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा पर दीजेगा